यह BioPure 32 extraction machine है तो इसको पहले यहां से switch on करना है उसके बाद इसके पीछे यह जो switch है यह switch है यह machine का power on हो जाएगा उसके बाद यह run screen आता है तो अगर आपको by default program जो है वो by default program को select करना है तो इसके ऊपर click कीजिए और उसके बाद run press कीजिए अगर आपको program change करना है तो manage program में जाएए और यहां पर यह सारे protocols है यह protocols में से आपको जो protocol चाहिए वो protocol सिल्एक कीजिए and then उसको save as कीजिए और फिर edit करना है तो edit कीजिए new कर तो यह प्रोग्राम सेलेक्शन हो गया, इसके बाद आपको इसका लाइट लगाना है, ओके लाइट लगाने के बाद यहाँ पर नीचे आपको लाइट डिखेगी, अभी मुझे यह ओपन करना, ओपन करके यह ट्रे बाहर निकलना है, तो आप यहाँ पर देख सकते हो, T1, T2 T2, T3, T4, T5, तो मैंने यह अभी भाइट लइक ओन किया है, और यह ट्रे में बाहर निकलता हूं, तो आपको यहाँ पर गोंब लगाना है, और यहाँ पर गोंब लगाना है, यहाँ पर गोंब लगाना है, तो उसके बाद आप यहाँ पर आपका 16 वेल का ब्लॉक रखोग मतलब जहां पर आप 16-ion samples प्रोसेस करोगे यहां पर एक भाद आप यहां पे रखोगे इसके बाद आप यह ट्रे को अंदर पुश्ट दोगे और उसके बाद यह बन कर दोगे उसके बाद यह लाइट आप बन कर सकते हो फिर आपको यह प्रोग्राम प्रेस करना है और रन दबाना है जैसे रन दबाऊगे रन स्टार्ट हो जाएगा इसके लिए अभी उसमें कुछ लोड नहीं किया हुआ है मैं इसके लिए मेरा प्रेस नहीं कर रहा और यह सब होने के बाद जब आप मशीन पुरा यूज कर प्लेट को परफिल्म से पडीकशन कर दू करके आपको टेम्टरेटर करना है आपको ऐसके ऊबर भड़ा हो कि आपको करना है यह बहुत जड़रोरी यह जब आप यहाँ से लेकर जाओगे दुसरे रूम में तो आपको वह कमने के लेक जाना है और सार चीज खतम होने के बाद उसके अंदर के जो कोम है जो आप यूज करने वाले हो यहां पे यहां पे यहां पे और यहां पे वो कोम निकाल के आपको डिस्कार्ड करना है और उसके बार आपको sterilize करने तो by default इसका sterilization 30 minutes है you can change it but preferably ideally it should be 25 minutes or more than 25 minutes then you have to click on start जैसे start करोगे आपको यहाँ पे display हो जाएगा कितना time बचा है जैसे ही खतम हो जाएगा UV अपने आप बंद हो जाएगा फिर आपको machine बंद करना है तो अभी मैं यूज नहीं करने वाला हूँ इसके लिए मैं अभी इसको stop करता हूँ यह सिर्फ आपको दिखाना था कि यह machine कैसे use करना है इसके लिए मैंने start किया था ठीक है तो इस machine के बार में अगर आपको कुछ भी और जानकरी चाहिए और कुछ प्रोटोकॉल आपको पता करना है कैसे करना है तो आप मुझे पूछ सकते हैं यह वीडियो आपको पसंद रहा लेगा तो प्लीज लाइक शेयर और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को और इस वीडियो को जार से जादा परवर्ड कीजिए थैंक यू